अजमेर जिला कलेक्टर प्रकाश राजप्रोहिद निगम आयुक्त कुशाल यादव वे A.D.A. आयुक्त के साथ स्मार्ट सिटी के विभिन्नकारियों का जाय जालिया इस मौकी पर वे अलिवेटिड निर्मारकारिय के साथ में सिवरेज कारिय को लेकर गती मिले और सभी काम जल्द से जल्द पूर्ण हो इसके निर्देश भी दिये निगम आयुक्त कुशाल यादव ने बताया कि निन्याण में प्रोजेक्ट को लेकर टेंडर जारी कर दिये गए है उनका जल्द ही वर्क ओर्डर जारी होगा और वेह काम प्रगरती पर होगे वहीं एलिवेटेड निर्मार कार्य और सिवरेज कार्य प्रगरती पर है एक हजार कनेक्शन घरों में दे दिये गए हैं और 42,000 कनेक्शन देने का टार्गेट है जो जल्द ही पूर्ण होगा उन्हाने सभी से अपील की कि जल्द से जल्द सिवरेज कनेक्शन ले जिससे आना सगर जील को सवच किया जा सके उन्हाने बताया कि केद्र और राज्य से मिलने वाले फंड का सही से सदुपियोग हो इसे लेकर लगातार सभी से समभात किया जा रहा है स्मार्ट सिटी के जो प्रोजेक्ट्स हैं उनके अंदर काफी गति आई है इन फाक्ट जो सेंटर से और जो स्टेट से शेर मिलना है उसके लिए जो हमें आविशक फिनैंशल टार्गेट्स पूरे करने हैं उसके प्रती भी हम दिरंतर अग्रसर हैं और अपने यह कोशिश रह हैं और जल्दी ही धरातल पर काम दिखने लगें अब तक अपने 99 प्रोजेक्ट्स हैं जिसमें सभी प्रोजेक्ट्स का वर्क ओडर दे दिया गया है टेंडरिंग भी हो गई है और यहार इन डिफरेंट स्टेजिस अदालग स्टेजिस हैं के वर्क प्रोग्रेस की फिजिक सब्सक्राइब देने का काम जो है पिछले मेने से शुरू हो गया है और अब तक हजार से उपर कनेक्शन भी दिये जा चुके हैं और हम अपील करेंगे से कि वह जल्दी से जल्दी अपना हाउस कनेक्शन के लिए अपलाई करें और सीवेज का जो अपना नेटवर्क है उस होके जाए वो ट्रीट होके जाए अब सम्वेर अराउंड 2022 के अंदर टेंटिटिव इसको लेके चल रहे हैं आर्डिया और साडियसी इसकी जो प्रोजेक्ट इप्लिमेंटेशन एजंसी है उनके अकॉर्डिंग ये टेंटिटिव टाइम लाइन से जल्दी इसको पूरा कि खबर की हो सत्यता हो या खबर की अनकही दासता होगी सच्चाई की वापसी सक्वी न्यूज सच्चाई की वापसी